नमस्कार। भारतीय जो प्रशासनिक व्यवस्था है उसकी धुरी है collector. collector राजस्व संबंधी काम करता है, वो न्यायिक संबंधी काम करता है, वो विकास संबंधी काम करता है, प्रोटोकॉल संबंधी काम करता है, जनगणना अधिकारी वो है, प्रेस और मीडिया जो उसके निर्देशन और नियंत्रण के अंदर काम करते हैं। तो collector कहने का मतलब हो गया कि जिला जो है, जिले की प्रशासनिक व्यवस्था का अगर कोई कप्तान है तो वो कप्तान है collector. दोस्तों, collector का जो पद गठित किया गया था सत्रह सौ बहत्तर के अंदर वारेन हेस्टिंग्स के द्वारा इस पद का गठन किया गया। और अंग्रेजी राज के अंदर जो लाट साहिबी जो शासन था, हुकूमत का जो शासन था, उस समय collector का जो रोल था राजस्व का ज़्यादा से ज़्यादा संग्रहण कैसे हो और लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति जो है मजबूत कैसे हो, क्योंकि ब्रिटिश जो लेगेसी थी उस समय उनका लक्ष्य येन केन प्रकारेण राष्ट्रीय आंदोलन को कुचलना और ज़्यादा से ज़्यादा राजस्व का अर्जन हो, भले ही इसके लिए किसी को दबाना पड़े, कुचलना पड़े, कुछ भी करना पड़े, राजस्व व्यवस्था, राजस्व का अधिकाधिक जो संग्रहण है वो collector की प्राथमिकता हुआ करता था। तो collector जो मौर्य काल में भी शब्द है, collector के लिए एक समाहर्ता शब्द प्रयोग है, और मैं आपको जान करके बताता हूं और आश्चर्य होगा कि मौर्य काल की जो प्रशासनिक व्यवस्था थी उसमें प्रशासनिक जो व्यवस्था थी उसमें तीर्थ अठारह तीर्थ हुआ करते थे और जो नौकरशाही को उस समय फोर्टी एट थाउजेंड दिया करते थे, यानी अड़चास हजार का जो पण उनको वेतन मिलता था, पण जो जो अधिकारी है, जो तीर्थ अधिकारी है उनको मिलता है। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि मौर्यकालीन जो प्रशासनिक व्यवस्था थी वो कितनी केंद्रीकृत थी और कितनी कितनी सुव्यवस्थित थी। अब हम बात करेंगे कि jiladhish का जो पद है, वर्तमान के अंदर jiladhish क्या क्या करता है। तो jiladhish को collector जो कहने का कारण यही है कि राजस्व व्यवस्था जिला स्तर पर राज्य प्रशासनिक व्यवस्था की वो सर्वोच्च कड़ी है। एसडीएम, तहसीलदार, पटवारी जो सारा लवाजमा है उसका निर्देशन और नियंत्रण के अंदर काम करता है। भूमि प्रबंधन से संबंधित, भूमि राजस्व से संबंधित जो अधिकारी है वो collector है। और collector के कार्यों की बात करें तो पहले जैसे मैंने आपको बताया था, collector के पास में पहले राजस्व संबंधी काम हुआ करते थे और न्यायिक काम हुआ करते थे। आज़ादी के बाद में ये कहा गया कि साहब लोक कल्याणकारी राज्य की अवधारणा का उदय हुआ और इस बात पे जोर दिया है कि विकास संबंधी काम ज़्यादा से ज़्यादा होने चाहिए। ब्रिटिश राज के अंदर जो पुलिस राज्य था उसकी जगह लोक कल्याणकारी राज्य की अवधारणा ने ले लिया और इस बात पे जोर दिया गया कि collector को राजस्व संबंधी जो काम है उनमें रहने दो, लेकिन न्यायिक संबंधी जो काम है उसकी जो न्यायिक शक्तियां हैं उनको पृथक्करण कर दो। और भारतीय संविधान के अंदर प्रस्तावना के अंदर अनुच्छेद 50 में यही कहता है कि कार्यपालिका और जो न्यायिक शक्तियां हैं उनका पृथक्करण होना चाहिए। तो आज़ादी के बाद के अंदर धीरे धीरे विकास संबंधी कामों को और लॉ एंड ऑर्डर संबंधी कामों को पृथक्करण कर दिया गया और वर्तमान के अंदर विकास संबंधी काम और जो पंचायती राज से संबंधित जो काम है, उनमें jiladhish महोदय का सीधा नियंत्रण नहीं होकर के वो एक डायरेक्शन वगैरह कर सकते हैं, दूर से देख सकते हैं, जब जरूरत पड़ी तो फ्रेंड गाइड और फिलोसफर के रूप में वो अवेलेबल है। बाकी विकास संबंधी कामों के अंदर, पंचायती राज संबंधी कामों में उनमें उनका सीधा हस्तक्षेप नहीं है, सीधा इंटरफेयर नहीं है। तो राजस्व संबंधी काम की बात हो गई, विकास संबंधी काम की बात हो गई। इसके अलावा जुडिशरी से संबंधित बात करें तो शांति व्यवस्था से संबंधित बात करें तो जिला की जो शांति व्यवस्था है उसका जो होल एंड सोल है वो collector ही है। लॉ एंड ऑर्डर जो काम है वो collector का ही माना जाता है। धारा एक सौ चौवालीस लगाना हो, कर्फ्यू लगाना हो, लॉ एंड ऑर्डर की कोई रिपोर्ट भेजना हो, जेलों का निरीक्षण करना हो, मीडिया से संबंधित कोई <clears throat> रूल्स रेगुलेशन को अच्छे तरीके से क्रियान्वित करना हो, उसको देखना हो, जनगणना से संबंधित कोई काम हो, तो आज भी जो कार्य देखा जाता है वो collector के द्वारा देखा जाता है। इसी दौरान एक नया मुद्दा निकल कर के आया। भारतीय पुलिस सेवा के जो अधिकारी है उन्होंने कहा कि साहब लॉ एंड ऑर्डर जो शांति व्यवस्था है वो एक एक्सपर्टी काम है, वो एक विशेषज्ञ का काम है, इसलिए ये काम collector का नहीं होकर के सिर्फ और सिर्फ पुलिस का होना चाहिए। कुछ निर्धारित कर दो कि यहाँ पर पुलिस काम करेगी और यहाँ पर collector महोदय काम करेंगे। तो उसी दिशा के अंतर्गत एक पुलिस कमिश्नरी जो सिस्टम है प्रयोग के तौर पे शुरू किया गया और राजस्थान की बात करें तो जयपुर और जोधपुर के अंदर ये प्रयोग तय किया गया। वहाँ पे जो कुछ निर्धारित जो काम है, काम तय कर दिए कि इन कामों को जो collector को सौंपे गए हैं, कुछ निर्धारित धाराओं के अंदर जो कार्य हैं वो ये नहीं करके पुलिस जो है वो अपनी विशेषज्ञता के साथ के अंदर काम करेगी और उसके रिजल्ट अगर अच्छे आ रहे हैं, काफ़ी समय हो गया लेकिन लॉन्ग टर्म के अंदर इसका मूल्यांकन किया जाता है और नतीजा अगर अच्छा आता है तो बाकी जगह भी प्रायोगिक तौर पे इस चीज़ को लागू किया जा सकता है। ये कहा जाता है, एक किस कोई थिंकर है वो कहते हैं कि जो collector है, collector ऐसा लग रहा है जैसे कछुए के ऊपर पहाड़ रख दिया गया हो। तो दोस्तों ऐसा क्यों कहा जाता है? जैसे मैं बता रहा था कि collector राजस्व संबंधी काम उसके पास में, प्रोटोकॉल संबंधी काम उसके पास में, जिला स्तर की सारी जो रिपोर्ट भेजना, राज्य सरकार के बीच की जो कड़ी है वो ये है, डिस्ट्रिक्ट लेवल के सारे जो ऑफिसर है वो इसके निर्देशन और नियंत्रण के अंदर काम करते हैं। तो बैंकिंग संबंधी हो गई, उद्योग से संबंधित, तो कोऑर्डिनेटर की भूमिका के अंदर collector के पास में बहुत ज़्यादा काम है। तो इसलिए कहा जाता है कि collector एक ऐसा पद है कछुए का जैसा है जिसके ऊपर हाथी को बैठा दिया गया या पहाड़ को बैठा दिया गया। इसलिए कहा जाता है कि collector जो है उसके कामों में बहुत ज़्यादा विविधता है, बहुत ज़्यादा चैलेंज है और इसीलिए हर व्यक्ति जो भारतीय प्रशासनिक सेवा की तैयारी करता है तो उसकी जो प्रथम जो चॉइस है तो वो निश्चित रूप से collector ही होती है। तो collector.